Hello, hi guys, welcome back to my YouTube channel Khan coaching classes. Myself Aftab Alam. तो दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं I owe to thee my country, जिसे लिखे हैं सर सेसल स्प्रिंग राइस। तो I owe to thee my country lesson में क्या कहा गया है, इसमें देश प्रेम के बारे में बात हुई है। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि आगे से आपको इस लेसन में कोई प्रॉब्लम न हो। तो चलिए दोस्तों, समय न गवाते हुए हम इस लेसन के बारे में जानते हैं कि इस लेसन में क्या कहा गया है। देखिए, पहले तो पाठ का मतलब समझिए। कह रहा है I owe to thee my country, मेरे देश मैं तुम्हारी कसम खाता हूँ। पाठ का नाम है मेरे देश मैं तुम्हारी कसम खा के कहता हूँ। ये पाठ का नाम है, सर सेसल स्प्रिंग राइस जी ने लिखा है। और इसमें सर सेसल स्प्रिंग राइस जी कहते क्या हैं कि हे मेरे देश, मैं तुम्हारी कसम खाता हूँ कि इस संसार की जितनी भी चीज़ें हैं उन सारी चीज़ों से अत्यधिक मैं तुमसे प्रेम करता हूँ। और मेरा जो प्रेम है, मेरे जो प्रेम की सेवा है अपने देश के प्रति, वह बिल्कुल संपूर्ण और पूर्ण है। ठीक है, मेरा प्रेम कभी भी कोई प्रश्न नहीं पूछता है। मेरे देश के प्रति जो मेरा प्रेम है कभी कोई प्रश्न नहीं पूछता है। और मेरा जो प्रेम है हमेशा कसौटी पर खड़ा रहता है, हमेशा कसौटी पर खरा उतरता है, कोई भी परीक्षा देने के लिए तैयार रहता है। मेरा जो प्रेम होता है या मैं अपने देश से जो प्रेम करता हूँ, उस प्रेम के लिए मैं अपने सबसे प्रिय वस्तु, सबसे बहुमूल्य और सबसे अच्छी वस्तु को भी मैं बलि बलिदान कर सकता हूँ। मेरा प्रेम कभी लड़खड़ाता नहीं है, डगमगाता नहीं है। वह जो प्रेम है मेरे देश के प्रति वह कभी डगमगाता नहीं है और वह प्रेम किसी भी मूल्य को चुकाने के लिए तत्पर रहता है। और उस प्रेम के लिए मैं निर्भीक होकर के अपने जीवन की अंतिम आहुति को भी चढ़ा सकता हूँ। तो चलिए दोस्तों, हम इस लेसन को लाइन बाय लाइन समझते हैं ताकि आगे से आपको कोई प्रॉब्लम न हो। देखिए क्या कह रहा है, I owe to thee my country all earthly things above. पहले लाइन का अर्थ क्या है, I owe to thee my country all earthly things above. इन संसार में जितनी भी चीज़ें हैं उन सभी सांसारिक वस्तुओं से ऊपर मेरे देश मैं तुमसे प्रेम करता हूँ, मैं तुम्हारी शपथ खा करके कहता हूँ या ग्रहण करता हूँ। कवि सर सेसल स्प्रिंग राइस जी बताते हैं कि हे मेरे देश, मैं संसार की जितनी भी चीज़ें हैं उन सभी चीज़ों से, बहुमूल्य चीज़ों से ऊपर मैं तुमसे प्रेम करता हूँ। Entire and whole and perfect the service of my love, और मेरे जो प्रेम की सेवा है वह बिल्कुल संपूर्ण और पूर्ण है। The love that ask no questions, the love that stand the test, the love that ask no question. मेरा जो मेरे देश के प्रति प्रेम है वह प्रेम कभी कोई प्रश्न नहीं पूछता है। The love that stand the test, और वह जो प्रेम है वह हमेशा परीक्षा देने के लिए तत्पर रहता है, कसौटी पर खड़ा उतरने के लिए तत्पर रहता है। That lays upon the altar dearest and the best, that lays upon the altar dearest and the best. मेरा जो प्रेम है उस प्रेम के लिए मैं अपने सबसे प्रिय वस्तु और सबसे अच्छी वस्तु को बलिदान कर सकता हूँ।
The love that never falters, मेरा प्रेम कभी डगमगाता नहीं है, कभी लड़खड़ाता नहीं है। मेरा जो देश के प्रति प्रेम है वह प्रेम कभी नहीं डग डग डगमगाता है। The love that pays the price, मेरा प्रेम किसी भी मूल्य को चुकाने के लिए मैं तैयार रहता हूँ। उस प्रेम के लिए, अपने देश से प्रेम करने के लिए मैं किसी भी मूल्य को चुका सकता हूँ। The love that makes undaunted the final sacrifice, और उस प्रेम के लिए मैं निर्भीक होकर के अपने जीवन की अंतिम आहुति भी चढ़ा सकता हूँ। अर्थात अपने देश से प्रेम करने के लिए मैं जीवन के अंतिम बलिदान को भी दे सकता हूँ। आई होप दोस्तों, मुझे लगता है कि आपको यह पूरा का पूरा वीडियो क्लियर हो गया होगा, आगे से आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को दबा लीजिए ताकि आगे से सारे वीडियो आपको उपलब्ध होते रहें। दोस्तों कमेंट भी करते रहिए। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.